दोस्तों आई मैं पाकसान टेलिविजन और रेडियो पाकसान के एक नामवर कमपेर, कालम नगार, मसनफ और अदाकार के बारे में आपको पताने जा रहा हूँ जिन्होंने अपनी एजुकेशन की डिग्री तो इंग्लिश लिटरेचर में हासल का रखी थी मगर उनको पंजाबी जबान में पाकसान टेलिविजन पर बहुत ज़्यादा पापुलेटी हासल हुई जी हमें बात कर रहा हूँ दिलदार प्रवेज बट्टी की हम तीसरी दुनिया के रहने वालों का प्राब्लम यह होता है कि जब इस तरफ सीट में ले तो अच्छी एर हॉस्टस उस तरह होती हुई एसा ही हुए बारहल बिल्कुल हाईल के साथ मेरी सीट थी तो मैंने उसे कहा है एर हॉस्टस से मैंने कहा ये मेरी सीट किनारे के साथ है तो पाई चांस मेरी कोनी तुमको लग जाएगा किने लगी ऐसे मसाफिर परना फाई चांस गरम चाए भी गिट जाजी अदकार सदकार कॉम्पेर कालम नगार मसंफ दिलदार प्रवेजबर्टी तीस मुंबर उन्स और तालीस को गुज्रावाला में पैदा हुए है इक्तिजाई तिलीम उन्होंने गुज्रावाला ही से हासल की है दोस्तों अगर बात करें दिलदार प्रवेजबर्टी साथ की एजुकेशन की तो उन्होंने मास्टर डिग्री इन इंग्लिश लिटरेचर हासल कर रखी थी अपनी तिलीम को मकमल करने के बाद उन्होंने बतौर इंग्लिश लिटरेचर लेक्चरार साईवाल के गौर्वेजबर्ट कालेज में खिदमात अंजाम दी थी लेकर एक साल तक वो साईवाल में रहे और उसके बाद उनका तबादला दुबारा लहोर में हो गया और लहोर में आकर उन्होंने गौर्वेज लहोर यूनिवस्टी को जाएन कर लिया था दिलदार प्रवेजबर्टी टीवी और रेडियो के हर दिल अजीज कंपेर अपनी हाजर जवाबी में बेमसाल थे दिलदार साथ को बियक वक्त उर्दू, इंग्रेजी और पंजाबी जबानों पर अबूर हासल था पाकसर पेलियम को पंजाबी में पहला क्विस शोक शूरू करने का आइडिया भी दिलदार प्रवेजबर्टी ने ही दिया था दिलदार प्रवेजबर्टी की शक्सियत ऐसी थी कि उनके एक दोस्त ने कहा था कि मेरी शादी पर वो ऐसे रक्स कर रहे थे जैसे वो अपने सगे छोटे भाई की शादी में मजूद हो यानि इस बास से मसूस होता है कि वो यारों के यार थे उनके दोस्त कहते हैं कि हमारी कोई भी मेफल उनके बगार अदूरी रहती थी अगर हम उनके बगार किसी मेफल में बैठे होते थे तो तब भी उनकी बाते हैं और उनके जुम्लों को हम याद करके खुश होते थे वो कमाल के इनसान थे और अपनी कोई भी परिशानी किसी पर जाहर नहीं होने देते थे और दूसरों को हर हाल में पुश रखने के फ़न को वो जानते थे हमारे एक दोस्त हैं एक सुन्सान थड़क पर वे चले जा रहे थे तो एक साहब ने उनसे आके पूछा रासदारी से यह जिदर से तुमारे हो तुमने कोई पुलीस का सिपाही तो नहीं देखा इस बहुत सोच के जिम्मेदारी से जवाब दिया कि नहीं उसे चाको निकारार कहा अगर तुमने सिपाही नहीं देखा तो पर जतने पैसे हैं मुझे देखा दिलदार प्रवेस बटी पर अल्ला का खास करम था वो पंजाबी जबान के कंपेर थे अर्दू जबान में वो कालम नगारी करते थे और अंग्रेजी अदब का वो ऐसा स्थाथ था जिसने एक बार अंग्रेजी में स्थाथों के स्थाथ परफेसर जिलानी कामरान महरून को ये कहते हुए सुना था कि दल्दार प्रवेस्ज बट्टी से बہتर इंग्रेजी का कोई बढ़ाने वाला गउर्मन कालेज में मचूद नहीं है दल्दार प्रवेस्ज बट्टी ने अधाकारी सदाकारी कालम नगारी कंपेरेंग के लावा अंग्रेजी में शायरी भी की और उन्हीं बड़ी ख्वाइश थी कि उनकी इंग्रेजी शैरी की कोई किताब शाया हो दिलदार प्रवेज बटी के बारे में एक वाक्या बहुत मशूर है कि उन्हें कि उन्हें सेकरेटरी एक्साइज ने अपने आफस में बलवाया क्योंकि उनके बेहनोई को रिश्वत के इल्दाम में मौतल कर दिया था दिलदार प्रवेज बटी अपने दोस्त के साथ सेकरेटरी एक्साइज को मिलने चले गए और उनसे द्रफास की कि वो हमारा बेहनोई है फिरबानी करके उसे बहाल कर दें तो सेकरेटरी ने कहा कि दिलदार तुम्हें पता है कि वो बहुत रिश्वत लेता है सर हमसे तो वो बेहन ले गया है आप रिश्वत की बात कर रहे हैं सेकरेटरी एक्साइज ने उनकी बात पर एक जबर्दस कहका लगाया और फरमाया तुम्हारे इस खुबसूर जुम्हे के सदके मैं उसे बहाल करता हूँ दिलदार प्रवेस बटी ने अपने कारियर का अगास 1974 में टाकरा प्रोग्राम से किया था इसके लावा उन्होंने प्रोग्राम मेला, यादशे बखैर, पांजनद जैसे मकबूले आम प्रोग्राम की कंपेरिंग की इसके लावा उन्होंने अदाकारी में भी अपनी किसमत अजमाई थी दिलदार प्रोग्राम बटी ने अपनी जिन्दगी में तीन कताबों को तहरीत किया जिन में दिलदारियां, आमना सामना और दिलबर दिलबर नमाया है मौज़र सब्सक्राइबर हम आपके शुकर अज़ार हैं कि आप अपना वकर नकालते हैं और अपनी कीमती राय हमारी वीडियो पर देते हैं हमारी प्रीस ही है कि हम आपके कमेट्स को अपनी अगली वीडियो में शामल करते हैं दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर देजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए दोस्तों दिलडार प्रवेस बटी के अगर अज़वाजी जिन्दी की बात करें तो वो शाधी शुदा थे और उनकी वाइफ का नाम और उनकी वाइफ का नाम अदीका रुबी है दोस्तों 30 अक्तूबर 1994 को शोकरत खान हस्ताल की फंडरेजिंग के सिलसले में वो अमरीका गए हुए थे और उनके साथ पाकस्तान के मशूर और मारूफ गुलुकार आरफ लोहार भी थे तकरीब के दुरान ही उन्हें ब्रेन हैम्रच हुआ और वहीं वो दम तोड़ गे और अपने खाल के हकीकी से जा मिले पाकस्तान में दिलदार के गरवालों को और उनके दोस्तों को उस सानिय की सबसे पहले अतला आरफ लोहार ने ही दी थी आरफ लोहार उन्हें अपना अस्ताद मानते थे दिलदार प्रवेज बेटी का जब इंतकाल हुआ तो उनके पास दो मरले का अपना गर भी नहीं था दुनिया में उसने कोई गर नहीं बनाया मगर वो हमेशा लोगों के दिलों में रहे हैं दिलों में रहने वालों को दुनिया में किसी गर की शायद जरूरत नहीं होती खीर मिक्स वाले उन्हें किया कपड़िया ही हुए इंस्पेक्टर जवरुजान जमीन पंखरी अब कैसा किरदार है थान पसंदा है बड़ा ए इंकिरदार पसंद सी तेसे करके तयानी खजालत मुल लगी कि मैंनो कमद कम साथे चार पंच गांटे मेकड़ करना स्थे ते उतारना स्थे लागते उससे बाद काम जड़ा हुंदा हो तें-चार मिनन दा हुँदा है अ उतार ही जड़ी जड़ा कल्ला वाल है जी एक वोड़ पार्ट वीन एक ट्रेजवर उसान जमीन संहरी हो सगना पुल्थार ने वर्दीन आप आई होए चित कप्डिये होए इंस्पेक्टर जमीन संहरी प्रदी शाप किया अगर प्रदी वीटी वीटी तो तांदेहने रहे पड़ाना रामा अंधिरा उजाला और आजकल प्रदी वीटी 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 यसी तानों हवेली ग्रामे देशने हैं कैसा किरदार पसंद आया बड़ा यह किरदार पसंद सी तैसे करके तैनी खजालत मुल लगी कि मैंनों कमद कम साथे तो दूसरे चैनल की तरह मैं शुरू में नहीं कहता है कि मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए लेकन अभी आपने वीडियो मकमत और पर देख ली हैं अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को आप प्लीज सब्सक्राइब कर दें आप तमाम दोस्तों का बहुत बहु चुक्रिया